नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग और स्वागत करता हूं मैं आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्या इंडिया का Constitution फेडरल है या फिर यूनिटरी है, क्योंकि कुछ कुछ जूरिस्ट का मानना है कि इंडिया का जो Constitution है वो federal Constitution है और कुछ का मानना है कि ये Unitary Constitution है। अगर आप हमारे संविधान के निर्माताओं की बात करेंगे तो संविधान सभा का ये कहना है कि हमारा जो Constitution है वो एक federal Constitution है, बट कुछ जूरिस्ट का ये मानना है कि इंडिया का Constitution Unitary Constitution है, क्योंकि कुछ कुछ फीचर्स इसमें हैं जो कि Unitary Constitution में होते हैं। तो आइए हम लोग डिस्कस करते हैं कि आखिर ये Unitary Constitution और federal Constitution में अंतर क्या होता है। Federal Constitution वो Constitution होते हैं जो फेडरलिज्म को सपोर्ट करते हैं। फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट वो गवर्नमेंट होता है जिसमें दो लेवल ऑफ गवर्नमेंट होता है, जैसे कि हमारा यूएसए में है, इंडिया में है और काफ़ी सारे जगह है। जैसे इंडिया में आप देख सकते हैं कुछ कुछ जो नेशनल इंटरेस्ट के जो मैटर्स होते हैं वो उससे डील करते हैं हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट, और जो स्टेट मैटर्स होते हैं उस पर डील करता है स्टेट गवर्नमेंट। और इसमें स्टेट है सो सेंट्रल का सबॉर्डिनेट नहीं होता है, स्टेट का इंडिपेंडेंट पावर होता है और सेंट्रल का इंडिपेंडेंट पावर होता है। बट यदि हम बात करें यूनिटरी कंट्रीज़ का तो उसमें ऐसा नहीं है। यूनिटरी स्टेट्स में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास सारी अथॉरिटीज़ होती हैं, इसमें डेलीगेशन ऑफ पावर नहीं होती है। और इसमें यदि कोई और टायर ऑफ गवर्नमेंट भी है तो वो as a subordinate government to the central government की तरह वो काम करेगा। तो आइए देखते हैं Indian Constitution में ऐसे कौन-कौन से फीचर्स हैं जो उसे फेडरल बनाते हैं। तो सबसे पहला है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर। यदि आप हमारी कंट्रीज़ में देखें तो पावर का डिस्ट्रीब्यूशन स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में इंडिपेंडेंट पावर है दोनों के पास। दोनों अपने अपने मैटर्स में अपने अलग-अलग रूल्स बना सकते हैं, रेगुलेशन बना सकते हैं और डिसीजन ले सकते हैं। दूसरा है supremacy of the Constitution. Federal Constitution में सुप्रीमेसी ऑफ the Constitution देखा जाता है। जैसे हमारे इंडिया में हमारा संविधान सबसे ऊपर है और हमारा देश Constitution के द्वारा या फिर लॉ के द्वारा रूल किया जाता है। तीसरा होता है रिटन Constitution. यदि आप कुछ कुछ कंट्रीज़ में देखोगे तो वहाँ के जो Constitution है वो रिटन फॉर्म में है और कुछ कुछ कंट्रीज़ में Constitution रिटन फॉर्म में नहीं है। जैसे कि आपका यूके हो गया, कनाडा हो गया, इन सभी देशों में जो भी जुडिशरी ऑर्डर पास करती है उसे Constitution में है सो डाल दिया जाता है। उस Constitution को कहते हैं अनकोडिफाइड Constitution. बट हमारा Constitution रिटन Constitution है, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण फीचर है एक federal Constitution का। चौथा फीचर है federal Constitution का, वो है रिजिडिटी।
रिजिडिटी जैसा कि हम देख सकते हैं कि जो केशवानंद भारती का जो केस हुआ था उसमें सुप्रीम कोर्ट ने खुद कहा था कि जो बेसिक स्ट्रक्चर है Constitution का वो किसी भी प्रकार से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा चेंज नहीं किया जा सकता है। बट हम लोगों ने देखते हैं कि इंडिया में है सो कई सारे Constitution में चेंज किए गए, कई सारे अमेंडमेंट्स किए गए। तो इसका मतलब ये नहीं है रिजिडिटी का मतलब कि कुछ बदलाव नहीं किए जा सकते हैं। रिजिडिटी का मतलब है कि आप उसका मूल ढांचे के साथ छेड़खानी नहीं कर सकते हैं। पांचवा फीचर है अथॉरिटी ऑफ द कोर्ट। जैसा कि हम लोग इंडिया में देखते हैं कि हमारे इंडिया में three organs of the government हैं। पहला है लेजिस्लेटिव, दूसरा है एग्जीक्यूटिव और तीसरा है जुडिशरी। तो जो जुडिशरी है वो एक इंडिपेंडेंट बॉडी है और उसके पास कई सारे अथॉरिटी है। जब भी आप देखते हैं स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में कोई भी ऐसी डिस्प्यूट होता है या फिर कोई भी डिस्प्यूट होता है तो वहाँ पे जो अथॉरिटी होगा जो इस पे डिसीज़न लेगा वो कोर्ट है। तो फेडरल गवर्नमेंट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है जिसमें जुडिशरी को काफ़ी महत्वपूर्ण रोल दिया गया है। तो चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं unitary feature of the Indian constitution. पहला फीचर है अपॉइंटमेंट ऑफ द गवर्नर। तो यदि आप लोग हमारे Constitution का आर्टिकल 155 देखेंगे तो वो साफ-साफ कहता है कि राष्ट्रपति के पास ये पावर है कि वो गवर्नर को नियुक्त कर सकते हैं और जो गवर्नर होते हैं वो स्टेट गवर्नमेंट के कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होते हैं और हमारे जो राष्ट्रपति हैं वो हैं सो हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हैं। और जो गवर्नर होते हैं वो आंसरेबल होते हैं हमारे राष्ट्रपति को। तो इसमें हम लोग साफ-साफ देख सकते हैं कि एक स्टेट गवर्नमेंट का हेड आंसरेबल है सेंट्रल गवर्नमेंट के हेड को, जो कि फेडरलिज्म के आइडिया के विपरीत है। क्योंकि फेडरलिज्म कहता है कि स्टेट और जो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट है उनके पास इंडिपेंडेंट पावर है, but in this case governor is answerable to our president of India and it is and he is appointed by our president of India. तो ये एक फीचर है जो कि Unitary Constitution में होती है। आइए देखते हैं अगला फीचर। अगला फीचर है parliament's power to legislate in national interest. यदि आप हमारे Constitution का आर्टिकल 249 देखेंगे तो पार्लियामेंट को ये अधिकार दिया गया है कि वो कोई भी ऐसा सब्जेक्ट जो कि स्टेट गवर्नमेंट के लिस्ट में आता है उसे नेशनल सब्जेक्ट बता करके रिजोल्यूशन के द्वारा टू थर्ड मेजॉरिटी से यदि चाहे तो राज्यसभा से पास करवा करके उस पर कोई भी कानून बना सकता है, जो कि फेडरलिज्म के आइडिया के बिल्कुल विपरीत है। क्योंकि फेडरलिज्म कहता है कि स्टेट गवर्नमेंट अपना इंडिपेंडेंट है और अपने लिए रूल स्वयं बना सकता है, बट इन दिस केस अगर पार्लियामेंट चाहे तो स्टेट में दिए गए सब्जेक्ट को उठा करके नेशनल इंटरेस्ट का बता करके उस पर यदि वो चाहे तो राज्यसभा से टू थर्ड मेजॉरिटी से रिजोल्यूशन को पास करा करके उस पर कोई भी नियम वगैरह बना सकता है।
तीसरा पॉइंट है आपका parliament's power to form new state and alter boundaries of the existing state. यदि आप हमारे Indian Constitution का आर्टिकल थ्री देखेंगे तो साफ साफ सेंट्रल गवर्नमेंट को यह पावर देता है जिससे कि वो एक नया स्टेट फॉर्म कर सकता है या फिर जो पुराने स्टेट्स हैं उनके बाउंड्रीज में बदलाव कर सकता है, या फिर यदि वो चाहे तो स्टेट्स के नाम भी चेंज कर सकता है। ये पावर जो है वो Federal Features के बिल्कुल ही विपरीत है। अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं अगला फीचर्स के बारे में जो है इमरजेंसी प्रोविजंस। यदि आप हमारे Indian Constitution का आर्टिकल 352, 356 एंड 360 देखते हैं तो ये बात करती है तीन इमरजेंसीज के बारे में। पहला इमरजेंसी है इमरजेंसी काउज्ड बाय वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन और आर्म्ड रेबेलियन। दूसरा है आपका emergency caused by failure of the constitutional machinery in state. तीसरा है फाइनेंशियल इमरजेंसीज। तो यदि आप देखें तो इमरजेंसी के दौरान यूनियन गवर्नमेंट को कुछ खास पावर मिल जाती है Constitution के द्वारा, जिसके तहत यूनियन गवर्नमेंट चाहे तो कोई भी ऐसा स्टेट सब्जेक्ट जिस पे स्टेट को अधिकार है नियम बनाने का, उसके साथ वो छेड़खानी कर सकता है, या फिर यदि वो चाहे तो स्टेट गवर्नमेंट को हुक्म दे सकता है कोई भी काम करने के लिए। ये जो पावर है वो फेडरलिज्म के आइडिया के विपरीत है और ये एक Unitary फीचर है। इन पॉइंट्स को देखने के बाद हम लोग ये Conclusion निकाल सकते हैं कि इंडिया ना ही पूरी तरह से प्योरली फेडरल Constitution को फॉलो करता है, ना ही इंडिया का Constitution पूरी तरह से यूनिटरी है। इंडिया का जो Constitution है वो एक क्वासी federal Constitution है, मतलब कि Indian Constitution थोड़ा बहुत फेडरल है और थोड़ा बहुत यूनिटरी भी है। तो इसी के साथ साथ हम लोग एंड करते हैं हमारे इस वीडियो को। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो पे कमेंट करें और इसे शेयर करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।